हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी का फिर से मैं VECTOR EDUCATORS के चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि लास्ट सेशन में हमने Geometrical Isomer के बारे में पढ़ा था कि कौन से कंपाउंड Geometrical Isomer होते हैं, केवल इतना जानते हैं हम लोग। केवल कंपाउंड को देख के हमें ये एनालिसिस करना होता है कि ये कंपाउंड देखने के बाद पता चल जाता है कि Geometrical Isomer है या नहीं है। उसके बाद हम सिस, ट्रांस, सिन, एंटी या फिर ईजेड कॉन्फ़िगरेशन की तरफ चलते हैं। तो आज हम ये सीखेंगे Geometrical Isomer हमने पढ़ा, हमको आ गया, ठीक है। जिनको नहीं आया वो फिर से रिपीट करें, बार बार कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट कर सकते हैं। तो आज हम बेसिकली Geometrical Isomer के जो पहला टॉपिक है सिस एंड ट्रांस, उसके बेसिक्स एप्लीकेशन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। प्रॉपर्टीज नहीं, नॉर्मली हम ये पता करेंगे कि कौन से कंपाउंड सिस होते हैं, कौन से कंपाउंड ट्रांस होते हैं। प्रॉपर्टीज के बारे में हम अलग वीडियो बनाएंगे, उसके हम प्रॉपर्टीज डिस्कस करेंगे। बट यहाँ पे आज हम ये सीखने वाले हैं कि कौन से कंपाउंड सिस होंगे, कौन से ट्रांस होंगे। बेसिक टर्मिनोलॉजी आपको पता है, सेम टाइप के जब ग्रुप होते हैं ना, अगर एक साइड लगे हों, वेज फॉर्म, डैश फॉर्म, ये भी मैंने बता रखा है, एक साइड में लगे होते हैं तो उनको हम सिस बोलते हैं, अगर वो एक दूसरे से अपोजिट चले जाते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, ट्रांस। तो अब इसको इसमें कैसे सीखेंगे, चलिए हम वही एक एक करके शुरू करते हैं और आपको बताते चलता हूँ कैसे। ये डबल बॉन्डेड सिस्टम है और यहाँ पे दोनों मिथाइल ग्रुप एक साइड में लगे हुए, दोनों सेम टाइप में सेम टाइप के ग्रुप देखिए अलग अलग एक ही साइड में लगे हुए हैं। तो इस कंपाउंड क्या हो रहा है, डबल बॉन्ड के अलॉन्ग क्या शो करेगा, सिस शो करेगा। देखिए क्योंकि दोनों इंडिविजुअल ग्रुप एक ही साइड में लगे हुए हैं तो ये कंपाउंड क्या शो करने वाला है, सिस शो करने वाला है। इसकी बात करें साइक्लो कंपाउंड में, तो एक वेज फॉर्म के मिथाइल, ये मिथाइल लगा हुआ है, जब जहां पे कुछ नहीं लगा होता वहां मिथाइल लगा होता है, राइट। ये वेज फॉर्म में मिथाइल ऊपर जा रहा है, ये डैश फॉर्म में मिथाइल नीचे जा रहा है, तो ये एक ऊपर है एक नीचे है, तो एक दूसरे से अपोजिट है। और जब एक दूसरे से सेम ग्रुप अपोजिट हो जाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं हम, ट्रांस बोलते हैं। नेक्स्ट वन की बात कर लें, यहाँ भी वही सेम चीज़ है। यहाँ पे आप ध्यान से देखो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे जो ग्रुप है वो मिथाइल है और यहाँ पे जो आपके पास ग्रुप लगा है वो भी मिथाइल है, एक ऊपर जा रहा है एक नीचे आ रहा है, और दोनों डिफरेंट है, सिस्टम आपस में डिफरेंट है, ये बात बरोबर है, लेकिन ये ग्रुप ऊपर जा रहा है ये नीचे जा रहा है, तो this compound will what, trans. ये कंपाउंड क्या हो जाएगा, ट्रांस हो जाएगा। इसको आप देख लेते हैं, ये भी वही सेम चीज है, ये प्लेन के ऊपर जा रहा है, आप देखिए यहाँ भी मिथाइल लगा हुआ है, यहाँ भी मिथाइल लगा हुआ है, दोनों ग्रुप में आप कंपेयर कर सकते हैं आप, ठीक है। ये वेट अ सेकंड, यहाँ डबल बॉन्ड लगाना चाहिए था, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हो क्या रहा है, यहाँ पे ये मिथाइल क्या हो रहा है, डबल वेज फॉर्म है, ये बेसिकली ऊपर जा रहा है, ये मिथाइल कहाँ जा रहा है, डाउनवर्ड जा रहा है, तो ये कंपाउंड क्या शो करने वाला है, ये भी ट्रांसफॉर्म शो करने वाला है। और बेसिकली यहाँ पे जो दो ग्रुप है आपके ना, वो दोनों डिफरेंट है, that is methyl, that is chlorine, ethyl and methyl, every group will different. तो आप आसानी से चेक कर सकते हो ये भी मिथाइल है, ये भी मिथाइल है, और दोनों एक दूसरे से अपोजिट लगे हुए हैं, और अपोजिट लगे हुए हैं तो ये फॉर्म क्या हो जाएगा, ट्रांस हो जाएगा। ये मिथाइल इधर जा रहा है, ये मिथाइल इधर जा रहा है, दोनों एक दूसरे से अपोजिट है, ये भी क्या देखिए देखिए शो करेगा, ट्रांस। यहाँ पे देखिए एक हाइड्रोजन यहाँ है, एक हाइड्रोजन अपोजिट है। बहुत बेसिकली बहुत सिंपल सी मेथोलॉजी है यार, आप इसको, आप बहुत सिंपल सी मेथोलॉजी, आप इसको समझो। यहाँ हाइड्रोजन यहाँ लगा हुआ है, इसका हाइड्रोजन यहाँ पे लगा हुआ है, बेसिकली एक दूसरे से अपोजिट है। अपोजिट का मतलब ये है कि हमारे पास जो आइसोमर आने वाला है वो ट्रांस है। बहुत आसानी से आप चेक कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद हम इसके पास जाएंगे, you will see is there. ऐसा मैंने एक क्वेश्चन मैंने आपको कराया भी था, उसमें मैंने क्या बनाया था पता है आपको, ऐसे बताया था ये चीज।
ऐसे करके यहाँ पे बनाया था। आप ये चेक करो कि डबल बॉन्ड के अलोंग ये वाला कंपाउंड, ये वाला कंपाउंड एक दूसरे से अपोजिट लगे हुए, ध्यान से देखो अपोजिट लगे हुए हैं, एक इधर जा रहा है तो दूसरा इधर जा रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। तो इसके अलोंग डबल बॉन्ड के अलोंग ये जो आइसोमर था, ये जो आपको आइसोमर था सिस और ट्रांस शो कर रहा था, ये जो Geometrical Isomer जो फॉर्म है जो शो कर रहा है वो ट्रांस शो कर रहा है। बट यहाँ पे क्या हो रहा है, ये भी इधर ही जा रहा है, ये भी इधर ही जा रहा है, दोनों सेम साइड में जा रहे हैं। अगर वर्ड देखा जाए वेक्टरली तो ये दोनों सेम साइड में जा रहे हैं। जब सेम साइड में हो जाते हैं तो उस फॉर्म को क्या बोलते हैं हम, सिस बोलते हैं, ठीक है। आप ये डबल बॉन्ड चेंज कर दो, यहाँ पे लगा दो तो ट्रांस बन जाता है, लेकिन अगर वही डबल बॉन्ड आप यहाँ पे लगा दो तो वो क्या बन जाता है, सिस बन जाता है। बेहद आसान सा चीज है। प्लस सिंबल देखिए यहाँ पे, ये डबल बॉन्ड के क्रॉस आपको चेक करना है, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, दोनों क्या है सेम साइड में, क्या हो जाएगा सर, सिस हो जाएगा। अगर यही डबल बॉन्ड यहाँ पे लगा दूं, दैट इज क्या कहने का मतलब मेरा, अगर मैं इस डबल बॉन्ड को मैं यहाँ लगा देता हूँ, ठीक है, तो एक एच इधर हो जाएगा, एक एच इधर हो जाएगा, सर अपोजिट हो गया, तो ये फॉर्म कैसा हो जाएगा, ट्रांस हो जाएगा, राइट। ये इधर चला गया, ये इधर चला गया, तो ये कैसा फॉर्म हो जाएगा, ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, राइट। ये कुछ शो करेगा क्या, ये तो कुछ नहीं करेगा सर, ये तो सारे ग्रुप एक दूसरे से सेम सेम जैसे दिखाई दे रहे हैं, तो ये कोई आइसोमर है, एक्चुअली ज्योमेट्रिकल ज्योमेट्रिकल ही नहीं शो करेगा, तो सिस ट्रांस तो है ही नहीं, सिस ट्रांस आइसोमर फिलहाल तो सिस ट्रांस ये शो नहीं करेगा, इतना आप देखिए नन, कुछ नहीं करेगा, ठीक है। ये कंपाउंड सर ये भी कुछ नहीं करेगा, ठीक है, डबल बॉन्ड के क्रॉस तो आप आ, कुछ निकाल ही नहीं सकते। साइक्लिक कंपाउंड में जब कभी डबल बॉन्ड आ जाए तो आप उसके अलोंग सिस ट्रांस नहीं निकाल सकते, तो ये भी कुछ नहीं शो करने वाला, राइट। इसकी बात कर लेते हैं, साइक्लोएल्काडाइन टाइप का कंपाउंड है सर, आपने बताया था ये दोनों ग्रुप क्या होने चाहिए, डिफरेंट होने चाहिए। यहाँ पे देखिए मिथाइल मिथाइल है, यहाँ पे मिथाइल है, यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ मिथाइल है और यहाँ हाइड्रोजन है। सर पूरा कंपाउंड में सब कुछ क्या है, एक दूसरे से डिफरेंट है, यानी कि Geometrical Isomer तो है, बट क्या है ये सर, मिथाइल इधर ही लगा हुआ है और इधर भी मिथाइल लगा हुआ है, दोनों ग्रुप क्या है सेम साइड में लगे हुए हैं। जब दो both group will be same side तो गोज टू व्हाट, सिस हो जाएगा। ये कंपाउंड सिस ट्रांस हो करेगा सर, नहीं करेगा, लेकिन ये Geometrical Isomer है, ये सिस ट्रांस तो नहीं शो करेगा, लेकिन Geometrical Isomer जरूर है। सिस ट्रांस शो करने के लिए आपके कोई दो कंपाउंड अपोजिट वाले या फिर सेम साइड वाले सेम होने चाहिए। यहाँ पे आपने इंडिविजुअली दोनों अलग अलग हैं, Geometrical Isomer बेसिकली है but not to show the cis and trans isomer, right. तो ये सिस ट्रांस नहीं शो करेगा। ये कंपाउंड सर यहाँ भी मिथाइल है, यहाँ भी मिथाइल है, यहाँ आपके लोन पेयर सेम है, यहाँ भी आपके लोन पेयर सेम है, ये शो करेगा क्या Geometrical Isomer? नहीं शो करेगा। और Geometrical Isomer शो नहीं करेगा तो सिस ट्रांस शो करेगा क्या? कुछ नहीं करेगा सर, ठीक है। दिस वन, ये मिथाइल है, ये भी मिथाइल है, यहाँ पे एच है, यहाँ पे मिथाइल लगा हुआ है, ठीक है। तो इस डबल बॉन्ड के क्रॉस आपके मिथाइल दोनों सेम हो गए, दोनों ग्रुप, ठीक है। और यहाँ भी क्या है, आपके दोनों ग्रुप डिफरेंट है, राइट। तो इस डबल बॉन्ड के अलॉन्ग ये Geometrical Isomer सिस और ट्रांस शो करेगा क्या? ये सिस ट्रांस नहीं शो करेगा। क्यों? क्योंकि सिस ट्रांस शो करने के लिए आपके जो ग्रुप होने चाहिए वो क्या होने चाहिए, आपके डिफरेंट होने चाहिए। यहाँ पे दोनों मिथाइल आपके क्या है, सेम है। अगर मैं यहाँ से यहाँ पर इथाइल लगा दूँ, ऐसे खींच दूँ, क्या कर दूँ, ऐसे करके ऐसे कर दूँ, तो ये मिथाइल और ये मिथाइल अपोजिट हो जाएंगे, और जब अपोजिट हो जाएंगे तो क्या हो जाएंगे ये, तब ट्रांस शो करेंगे। ये थोड़ा सा नॉलेज आपको इंप्लीमेंट करना होगा। दोनों मिथाइल थे यहाँ पे, यहाँ भी दोनों मिथाइल सेम साइड में लगा था, तो ये सर जीआई का तो केस ही नहीं है।
सिस सिस और ट्रांस बताने के लिए आपके A not equal to B and C not equal to D, ये बेसिकली हर एक यहाँ वैलिड है। तो यहाँ तो आपका ये ग्रुप ही सेम हो गया और दोनों लोन पेयर भी सेम साइड है, तो यानी कि ये तो सिस ट्रांस शो नहीं करेगा। नेक्स्ट की बात करते हैं, अगर दोनों तरफ आपने मिथाइल ले रखा है, यहाँ पे हाइड्रोजन और मिथाइल दोनों से अलग है, बट यहाँ पे आपने दोनों पहले क्या लगा रखा था, पहले क्या लगाया था आपने मिथाइल लगा रखा था, तो ये तो ज्योमेट्रिकल, ये तो कुछ नहीं करेगा ना, क्योंकि दोनों ही तो सेम हो गए और सेम नहीं होना चाहिए। तो सर अगर शो करना होता तो क्या होता, शो करना होता तो हमें क्या करना पड़ता पता है, इसको ऐसे करके ऐसे करना होता है। अब देखो ये मिथाइल है लेकिन ये क्या हो गया इथाइल, यहाँ मिथाइल और यहाँ मिथाइल अपोजिट लगे हुए हैं, यहाँ मिथाइल और यहाँ मिथाइल अपोजिट लगे हुए हैं, तो मतलब ये क्या हो जाएगा ट्रांस। बेसिकली क्वेश्चन ऐसे बनाना चाहिए था इसको, ठीक है। तब ये क्या हो जाएगा ट्रांस शो करेगा। इसकी बात कर ले, चेयर फॉर्म जैसा कुछ बना के रखा हुआ है, ये कंपाउंड को ध्यान से देखो, ये डाउनवर्ड आ रहा है, कहाँ आ रहा है नीचे की तरफ, और ये कैसे जा रहा है सर अपवर्ड। अगर इसको हम बनाएं स्टीरियो केमिस्ट्री में, अगर इसको डिजाइन करें तो कैसे बनेगा पता है, अगर हम इसको बनाएं, ठीक है, तो ये क्या हो रहा है डाउनवर्ड, डाउनवर्ड का मतलब क्या हो रहा है ऐसे, ये अपवर्ड, अपवर्ड का मतलब क्या है ऐसे, तो यानी एक दूसरे में रिलेशन कैसा है, एक अपवर्ड है एक डाउनवर्ड है, मतलब ये सर क्या हो जाएगा ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। कैसा फॉर्म हो जाएगा ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। नेक्स्ट की बात कर लेते हैं, ये डाउनवर्ड, ये सर अपवर्ड, क्या हो जाएगा ट्रांसफॉर्म। बहुत आसान है, चीजों को आप सही ढंग से देखोगे ना तो आपको पता चल जाएगा एक्चुअली क्या है। अपोजिट डायरेक्शन, डायरेक्शन को आपको पता करना है कि सेम साइड में है या फिर डिफरेंट साइड में। सेम साइड हो जाएगा तो सिस हो जाएगा, अगर अपोजिट साइड हो जाएगा एक दूसरे से दूर जा रहे होंगे तो ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। और फर्स्ट ऑफ ऑल ये रूल आपको चेक करना है कि A not equal to B and C not equal to D. अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आप फिर हर एक में सिस और ट्रांस बताते चले जाओगे, तो जो कि गलत होता है, वो जीआई का कंडीशन ही नहीं है। तो पहले Geometrical Isomer के अंतर्गत ही आपका ये सारे सिस ट्रांस ई जेड सिन और एंटी आते हैं। First of all will check the whole of the individual group also, ठीक है, कि जो ग्रुप लगे हैं वो डिफरेंट है या नहीं उस इंडिविजुअल कार्बन सेंटर के अलोंग, ठीक है, उस सेंटर के अलोंग अगर डिफरेंट हो गए तभी तो आप सिस ट्रांस निकाल पाओगे, ठीक है। तो वो चीज़ आपको खासा पता होना चाहिए। ये बेसिक्स बेसिक्स क्वेश्चन थे सिस और ट्रांस के लिए और बहुत ही आसान थे जो आपको पता चल गया होगा, और सब आपको पता होना चाहिए कि कौन से कंपाउंड Geometrical Isomer शो कर रहे हैं, कौन से नहीं कर रहे हैं। और फिर you will check the cis and trans. और ऐसे ही आपको क्या बताऊंगा मैं ई जेड और सिन एन टी, ठीक है, ई जेड और सिन एन टी दोनों एक ही सेशन सेशन में होंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको सिस और ट्रांस के प्रॉब्लम को टैकल करना है, और जो कि बहुत आसान होता है। तो आज का सेशन यहीं पे था, बहुत छोटा सेशन था क्योंकि उसमें हमें प्रॉब्लम डिस्कस करनी थी। आप इसी एग्जाम्पल को एक से दो बार तीन बार अपनी मर्जी से बहुत सारे क्वेश्चन बना सकते हैं, और पुराने क्वेश्चन भी आप कर सकते हो जो पिछले प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं लास्ट ईयर।